पंजाब Congress में जारी अंतरकलह ने पहले ही सीएम Captain Amarinder Singh के माथे पर शिकन ला रखी है कि अब एक और मामले ने उनकी मुश्किलें बढ़ा दी हैं। कैबिनेट ने Congress विधायकों के बेटे और दामाद को नौकरी देने का फैसला क्या लिया कि विपक्ष सरकार के खिलाफ मोर्चा लेकर खड़ा हो गया, जिसके बाद सीएम की ओर से सफाई आई है। देखें ये रिपोर्ट। पंजाब की सियासत में आए दिन किसी न किसी बात को लेकर बवाल छिड़ा रहता है। कभी मंत्रियों के विभाग में फेरबदल को लेकर तो कभी नौकरियों को लेकर। इस बार घमासान की वजह भी नौकरी ही है, जिसे लेकर विपक्ष लगातार कैप्टन सरकार में कमियां निकाल रही है। दरअसल शुक्रवार को कैबिनेट की मीटिंग में प्रस्ताव लाकर दो विधायकों के बेटों को और एक कैबिनेट मंत्री के दामाद को सरकारी नौकरी दे दी गई। जानकारी के मुताबिक पंजाब के कैबिनेट मंत्री गुरप्रीत कांगड़ के दामाद को एक्साइज विभाग में इंस्पेक्टर नियुक्त कर दिया गया। वहीं Congress विधायक Rakesh Pandey के बेटे को नायब तहसीलदार के पद पर नियुक्ति दे दी गई। प्रताप सिंह बाजवा के भाई और Congress विधायक फतेह जंग बाजवा के बेटे को भी पंजाब पुलिस ने इंस्पेक्टर के पद पर नियुक्त कर दिया गया। कैबिनेट के इस फैसले को लेकर सियासी संग्राम शुरू हो गया है। विपक्ष ने इसे नौकरियों की बंदरबांट बताते हुए सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। अकाली दल के नेता विक्रम सिंह मजीठिया ने राष्ट्रपति और राज्यपाल से इस मामले में दखल देने की मांग की है और कहा कि ये सरकारी लूट हो रही है। वहीं इस मसले पर बीजेपी भी पंजाब सरकार के खिलाफ उतर आई है। तरुण चुग ने कहा कि सिर्फ चुनिंदा Congress नेताओं के परिजनों को ही ये नौकरियां दी जा रही हैं। वहीं विपक्ष के तेवर के बीच सीएम Captain Amarinder Singh ने दलील दी है कि पंजाब सरकार की पॉलिसी के हिसाब से नियमों के मुताबिक नौकरी पाने के हकदार हैं और उसी के एवज में इनको ये नौकरियां दी गई हैं। ये बयान देकर सीएम ने खुद विपक्ष को जवाब दिया है, लेकिन उसके तेवर अभी शांत होने वाले नहीं हैं। माना जा रहा है कि चुनाव तक विपक्षी दल इस मुद्दे को भुनाने की कोशिश करेंगे। DB Live की रिपोर्ट।